Good evening, welcome to Rupa Shekhar blog. कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल अच्छी हूँ, I am fine. I hope आप लोग सब कोई बहुत अच्छे होंगे और I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, होंगे नहीं हैं। तो आज का सारा दिन बीत गया स्कूल की भागा दौड़ी में और घर के कामों में, और अभी बज गए हैं साढ़े सात, अभी साढ़े सात बज रहे हैं और मैं हम्म, सोची चलिए आप लोग से एक छोटा सा वीडियो शेयर करती हूँ।
क्या हो रहा है? सांडे
और आज का वीडियो हम्म, आप बताइए, आज का वीडियो, आज का वीडियो बता दें।
तेल दिए?
<laughs> आ, कल आ, शाम को, शाम को नहीं दोपहर को,
से खाई नहीं इसमें। इतना थोड़ा सा था हम भी नहीं दिए।
तेल दे के चम्मच दे के ला।
तो ये आए थे, गन्नू जी आए थे <laughs> हमारे मोहल्ले में, पूरे गांव में भ्रमण कर रहे हैं गन्नू जी, पूरे गांव में भ्रमण कर रहे हैं गन्नू जी।
तेल और चम्मच।
तो हमारे मोहल्ले में भी आए थे और चावल ले रहे थे, पैसे ले रहे थे और हाथी की सवारी भी हो रही थी। तो बहुत अच्छा लगा कल। तो छोटा सा वीडियो शूट किए हैं क्योंकि गांव देहात में कहाँ देखने को मिलता है पालतू हाथी। पालतू हाथी तो गांव देहात में देखने को मिलता नहीं, यहाँ तो जंगली हाथी देखने को मिलता है, बहुत ही भयंकर। तो मेरे मेरे जो वीडियोस हैं ना, अधिकतर छोटे-छोटे बच्चे बहुत सारे देखते हैं। जैसे मेरे स्कूल के छोटे बच्चे, मेरे ट्यूशन के बच्चे, वो लोग ना मेरे वीडियोस देखना बहुत पसंद करते हैं। जब ट्यूशन पढ़ने आते हैं ना तो मैं पूछती हूँ, चलिए बताइए मेरा वीडियो कौन-कौन देखा, तो मैम मैम हम आपका वीडियो देखें। <laughs> इतना अच्छा लगता है ना। तो बताओ तो कल का वीडियो में क्या किए थे, तो बताती है कल का वीडियो में आप ये कर रहे थे मैम, हम देखें। तो सभी बच्चे एकदम कंपटीशन में हाथ ऊपर करते हैं और मेरे वीडियोस के बारे में बताते हैं। तो कभी-कभी हम अधिकतर पूछ लेते हैं मेरा वीडियो कौन देखा, तो बच्चे बताते हैं। तो <clears throat> तो गन्नू जी का दर्शन तो हो गया और मेरे छोटे-छोटे बच्चों के लिए हाथी के ऊपर पोएम मुझे याद नहीं है, लेकिन एक बाल गीत मुझे याद है। तो ये छोटा सा पोएम मेरे बच्चों के लिए, तो स्टार्ट करें। हम्म, हाथी दादा ओढ़ लबादा पहुंच गए बाजार, जूते की दुकान देखकर मांगे जूते चार। कालू जूते वाला बोला बड़ा तुम्हारा नाम, पर इतने बड़े न जूते बनते, दादा कर दो माफ। इसका मतलब समझ में आया आप लोगों को? इसका मतलब हाथी दादा जो है ना वो बाजार पहुंच गए और बाजार में जाकर उनको जूते का दुकान दिख गया और जूते के तो जूते के दुकान में जाकर जूते वाले से एक नहीं दो नहीं चार जूते मांगते हैं।
तो कालू जूते वाला क्या कहता है, आपका तो हम इतना बड़ा नाम, इतना नाम सुने हैं, पर दादा माफ़ कर दो, आपके साइज़ के जूते यहाँ नहीं मिलते। हम्म तो ये है उसका अर्थ। <laughs> तो कल का जो छोटा सा वीडियो है ना, चलिए आप लोग को दिखाते हैं, आपको शेयर।
हाथी महाराज की जय। ये है हमारा मोहल्ला और ये है पधारे हैं गन्नू जी। तो ये इस ये मोहल्ला में हम लोग सब अपने हैं। यहाँ पे जितने भी आपको मेंबर दिखेंगे आसपास में ना, सब मेरे अपने हैं। सब गोतिया है, भायाद है, सब मेरे हस्बैंड का सब मैंने भाई लगेंगे। तो एक बार क्या हुआ था ना जस्ट मेरे शादी को एक साल हुआ था और वैसे हाथी आया था यहाँ पे, जंगली हाथी। यहाँ पर ना जंगली हाथी का प्रकोप ज़्यादा है। तो जंगली हाथी जंगल से चले आए आए थे। तो मेरे मेरे मिस्टर क्या किए, तुरंत मेरा हाथ पकड़ कर और बोले कि रूपा जल्दी निकलो, चलो देखो हाथी आया, चलो भागो। तो हमको पता नहीं था, हमें पता नहीं था कि कि हाथी देखने से भागना पड़ता है। अब हम लोग जहाँ से बिलोंग करते हैं, धनबाद के हैं हम, तो वहाँ तो बस हाथी जब आता है तो हम लोग उसको देखते हैं, दृश्य हम लोग देखते हैं, अरे हाथी आया, हाथी आया। लेकिन यहाँ पर हाथी देख के भागना पड़ता है, वो हमें मालूम नहीं था। तो मेरे हस्बैंड क्या किए ना, हाँ बोले कि चलो चलो जल्दी से मेरा हाथ ज़ोर से पकड़ लिए और हम शायद चाय वाय कुछ बना रहे थे और मेरा हाथ पकड़ कर जल्दी से बाहर निकल, चलो भागो। हमने और हम भागेंगे क्या, हम हाथी को देख के ना हम कितना खुश होकर मुस्कुरा रहे हैं, अरे हाथी देखने को मिला है। जैसे बच्चे निकल जाते हैं हाथी देखने, बच्चे बड़े देखिए मोहल्ला में भी सब कोई निकल गए हैं हाथी देखने के लिए, उसी तरह हम भी निकल गए। मेरे हस्बैंड धोती पहने हुए थे और वो निकले तो हम भी हाथी जैसे देख रहे हैं तो क्या देखते हैं कि मेरे जस्ट सामने वाला एक बड़ा सा दीवार था पत्थर का, बोल्डर का, पहले ज़माने का पत्थर, हाथी एक लात से उस दीवार को गिरा दिया। विशाल दीवार था, बहुत पुराना दीवार था, उसको गिरा दिया। हम देखते रह गए, हाथी दीवार को गिरा दिया। मेरे हस्बैंड बोले देखो मत भागो, और मेरे घर के आगे वाला दीवार हम्म उसको गिरा दिया। और क्या देख रहे हैं, बगल वाले घर में माँ सोई हुई थी, बेटा था। बेटा क्या किया ना, माँ को छोड़ दिया, घर छोड़ कर भाग गया, है ना। वो तो बगल वाला स्टोरी था। और मेरे इधर एक औरत काम कर रही थी, काम करने के लिए आई हुई थी, मेड थी। वो जब सुनी कि जंगली हाथी आया है तो वो क्या की, वो औरत को पता भी नहीं था कि जंगली मतलब हम वो इतना बड़ा दीवार वो चढ़ के कूद सकती है, फांद सकती है और उसके जंगली हाथी के डर से उसके शरीर में कहाँ पे उतना ताकत आ गया, वो क्या की ना, कैसे वो दीवार चढ़ गई और बहुत ऊपर से वो जंप की और वहाँ से भाग गई। मेरे हस्बैंड धोती उठाए एक हाथ से और एक हाथ से मेरा हाथ पकड़े और बोले, भागो। हमने किधर भागना है जी? तो बोलने लगे कि बाड़ी तरफ़ भागते हैं। हमने ठीक है, चलिए तो भागेंगे हम भी। तो हम उनका हाथ पकड़ कर भागने लगे। तो यहाँ पर हाथी आना, जंगली हाथी हाथी आना, यही तो ये पिछले साल हाथी आए थे और एक बच्चा, तीन बड़े, वो हाथी ख़त्म कर दिया उसको। पैरों से रौंद के ख़त्म कर दिए और यहाँ पर तो खेत उजाड़ देते हैं। और मेरे मोहल्ले होकर जब जब कोई मोहल्ला होकर हाथी गुजरता है ना तो सब कोई चुपचाप अपने हाँ चुपचाप रहते हैं। सब यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, सब मेरे अपने हैं। सब कोई दीदी है, कोई मेरी चा, काकी सास है, मेरे घर के ही बच्चे हैं आसपास के। और यहाँ पे जो ये घर दिख रहा है ना, बनता हुआ घर, ये इंदिरा आवास आया हुआ है तो वही घर बन रहा है। तो यहाँ पे अभी सब अपना अपना बिल्डिंग घर बना रहे हैं। हम लोग का भविष्य में हमारा मोहल्ला बहुत खूबसूरत दिखने वाला है। तो उसके बाद हाथी जी तो चले गए हैं। तो ये है हाथी का स्टोरी। और यहाँ पर जब आते हैं ना हाथी तो बहुत ज़्यादा भयंकर।
आप लोग देखिए हाथी। <laughs> गन्नू जी और जब यहाँ जब यहाँ हाथी आते हैं ना जंगल से, एक नहीं आते हैं, चार पाँच आते हैं और भयंकर आतंक मचा कर जाते हैं। किसी के किसी का घर तोड़ देते हैं, खेतों में चले जाते हैं किसी को मतलब रौंद के मार देते हैं पैर से। बाद में तो व्हाट्सअप में वीडियो कोई भेज देता है, आपका पता है मोबाइल का ज़माना है। <laughs> सोच के ही डर लग रहा है, सोच के डर, ऐसा खतरनाक जगह में हम लोग रहते हैं। तो यहाँ मतलब मेन तमाड़ में इनका आतंक कम है, हमारे तमाड़ के आसपास में छोटे छोटे बहुत सारे गांव देहात हैं, तो वहाँ पर खेती बाड़ी बहुत ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में होती है। तो प्रायः माने साल में तो आना ही है, पक्का है। तो हम लोग वीडियो में देखते हैं, व्हाट्सएप में देखते हैं वीडियो, आ, क्या पता व्हाट्सएप का वीडियो डालना है कि नहीं डालना, बाबा नहीं डालना है। <laughs> तो फिर उसमें भी कुछ नहीं तो उसमें भी कुछ क्लेम ना लग जाए, नहीं किसी का बच्चा को रौंद रहा है वैसा वीडियो तो नहीं डाल सकते हैं, सॉरी, लेकिन हाँ आपको स्टोरी बता सकते हैं।
डाल सकते हैं।
तो कैसा लग रहा है सोना स्टोरी सब? रियल स्टोरी है हाथी का, ये तो देखती है। ये सब हमारे टाउन में तो ये सब था नहीं, सब पालतू हाथी लेकर आते हैं, ऐरावत लेके आते, ऐरावत ही कहते हैं ना, तो ऐरावत लेके आते हैं और हम हम लोग देखते हैं हाथी का सवारी होता है। नहीं बाबा
दूर से ही हाथ जोड़िए। और पता है कहावत ऐसा भी यहाँ के लोग कहते हैं, यहाँ के लोग कहते हैं, हम यहाँ आके जाने ये बात।
क्या कहते हैं?
कुछ कुछ बातें होती है ना जो किताबों में लिखी हुई नहीं होती है, पर बड़े बुजुर्ग आसपास के सास लोग, काकी सास लोग, वो लोग बताते हैं। क्या कहते हैं ना, ये आप लोग भी जान लीजिए। जैसे हाथी आया, कुछ आतंक मचाया, तो उसके बारे में अपशब्द नहीं बोलना है। वो जो उनके बड़े बड़े कान हैं ना, वो सुने हैं कि वो लोग अ, वो मतलब सब सुन लेते हैं, माने आपके पास नहीं है, आपसे कई किलोमीटर दूर भी रहेंगे ना, तो उनकी शायद उनकी शायद ये विशेषता है कि वो ना का सुन लेते हैं, ऐसा ऐसा बोलते हैं यहाँ पे।
सब सुन लेते हैं। भूल के भी कोई मत बोलिएगा।
इसीलिए भूल के भी ना मतलब उनके बारे में अपशब्द नहीं बोलना है। गणपत गणपति जी आए हैं, प्रणाम कर लीजिएगा। हम्म, क्योंकि जब वो अपशब्द सुनते हैं ना, उसके बाद पता क्या आता है, उसके बाद वो बदला लेने के लिए आते हैं कि मेरे बारे में गलत बोली है। हाँ, इसीलिए हम लोग ना, हम लोग गलत शब्द नहीं इस्तेमाल करते हैं, बहुत डर लगता है। हाँ, और शायद कितने घर में गए भी हैं, उनका बड़ा बड़ा कान का आ, वो कहते हैं ना हम लोग कि बड़े बड़ा बड़ा कान रहने से, और एक बात और एक बात जैसे बड़ा बड़ा कान की एक और विशेषता है कि जब हाथी दौड़ाए तो आप लोग को टाउन में कहाँ हाथी दौड़ाएगा, जो गांव देहात में रहते हैं उनके लिए है ये वीडियो।
गाँव में ही है।
जब भी हाथी अगर आपके पीछे पड़ जाते हैं ना, तो कभी स्ट्रेट मत दौड़िएगा, क्योंकि स्ट्रेट दौड़िएगा ना तो वो इजीली आपको ये कर लेगा, माने पकड़ लेगा, तो इजीली वो आपसे इसे फाइट कर लेगा, है ना।
फाइट कर लेगा।
फाइट क्या कीजिएगा आप, हाथी से किसी को ताकत है फाइट करने का, है ना।
वो सूंड में उठा कर फेंक देगा।
<laughs> एक लात में कहाँ का कहाँ चला जाएगा। लेकिन जब भी हाथी आए ना, अगर हाथी के संपर्क में आप आते हैं और वो आपको दौड़ाता है, तो गोल गोल भागिएगा। गोल गोल भागते हुए मतलब टेढ़ा मेढ़ा रास्ता का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि वो जब इस तरह से जब मुड़ता है ना, तो वो सीधे माने ताकने में उसको इजी होता है, लेकिन बड़ा कान के वजह से वो अपने बैक साइड को देख नहीं पाता है, जिसके कारण अधिकतर उनके संपर्क में जो आते हैं लोग, अपने मृत्यु को एकदम साक्षात देखते हैं।
इधर से उधर राउंड लगाना है। वो हम्म। अपने बैक बैक साइड नहीं देख पाते। वो बच जाते हैं।
वो अगर इस ट्रिक का इस्तेमाल करें, उसके मतलब सीधा ना दौड़ के अगर उनके इस तरह से गोल मटोल अगर रास्ता लेके अगर भागते तो वो बच जाएंगे, क्योंकि हाथी अपने कान के कारण अपना बैक साइड देख नहीं पाता है। तो एक बहुत बड़ा ये ट्रिक है जो हम आपको बताए हैं। तो दिमाग में घुसा लीजिएगा इस बात को। <laughs> और बड़े बड़े कान की एक और विशेषता जो यहाँ हमको सुनने को मिला है, हाथी के बारे में सौ किलोमीटर दूरी में भी है ना, तो कुछ गलत मत बोलिएगा, क्योंकि उनका कान बहुत नका, उनका श्रवण शक्ति बहुत तेज होता है। अगर घर में धीरे से भी बोलेंगे ना, सुने वो लोग सुन लेते हैं।
तभी सुन लेंगे।
हाँ, हम सुने वो लोग सुन लेते हैं। इसीलिए गणपति बप्पा मोरिया, हे भगवान कृपा बनाए रखना, इस गांव के आसपास देहात में मत आना, और मेरे गांव की, मेरे आसपास के गांव की, छोटे छोटे गांव देहात की सबकी रक्षा करना भगवान।
मोरिया।
यहाँ मत आना, उधर ही हंसी खुशी उधर ही रहना, अपना आशीर्वाद खाली बरसाना, पर इधर आना मत।
दूर से ही आशीर्वाद देना। सो गाइस आज का तो छोटा सा हाथी वाला था वीडियो तो आप लोग से शेयर करती है। तो हाथी महाराज के नाम से आपको लाइक करना पड़ेगा। जो आप नए व्यूअर्स हैं तो उनको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। <laughs> है ना सोना करना पड़ेगा ना? और लाइक हाँ ज़रूर करना पड़ेगा।
ज़रूर।
तो फिर मिलते हैं एक नए से ब्लॉग के साथ।
तब तक के।
Bye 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 bye.